दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ आप आपके जो VScode के एक्सटेंशंस है वो शेयर करें। तो चलिए आज के वीडियो में मैं आपके साथ वो 15 VScode extensions share करने वाला हूँ जो मैं अपनी डेली डेवलपमेंट में यूज़ करता हूँ। And we are starting right now. Hello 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 friends, my name is Rakesh and welcome to another video. अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आप अपनी प्रोग्रामिंग स्किल को ग्रो करना चाहते हैं तो अभी स्टार्ट कीजिए सब्सक्राइब और बेल का आइकन प्रेस करके, so you don't miss anything. Alright, तो सबसे पहला जो एक्सटेंशन है वो है Auto rename tag. तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये इसके डाउनलोड्स है और इसकी रेटिंग भी सही है। अभी सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये एक्सटेंशन आपकी कैसे हेल्प करता है और ये एग्जैक्टली क्या करता है अपने कोड के अंदर, ठीक है। तो उसके लिए चलते हैं अपने कोड एडिटर में और यहाँ पर मैं ओपन करूँगा, देखिए कोई भी फाइल एक ओपन करता हूँ मैं, आ, कोई भी यहाँ पर करते हैं, देखिए ई जी एस फाइल ओपन करते हैं और फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैं नीचे आता हूँ और कुछ भी अगर मैं एक डिव क्रिएट करता हूँ, देखिए ये डिव मैंने क्रिएट किया और इसके अंदर लिखा हेलो फ्रॉम coders gyan. ओके, अभी मैं चाहता हूँ कि ये जो डिव है इसको मुझे रिनेम करना है, ये मुझे डिव नहीं चाहिए, ये मुझे चाहिए एच वन। तो मैं मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर सबसे पहले मैनुअली यहाँ पर जाके चेंज करना पड़ेगा एच वन और फिर जो क्लोजिंग टैग है यहाँ पर भी मुझे करना पड़ेगा एच वन। लेकिन जो ये जो एक्सटेंशन हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर, उसकी मदद से होता ये है कि आप अगर सिर्फ यहाँ पर इसको अगर रिनेम करोगे एच वन, तो जो क्लोजिंग टैग जो है वो ऑटोमेटिक रिनेम हो जाता है। अभी यहाँ पर तो इतना प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन समझ लीजिए कि आपकी जो फाइल है, देखिए कुछ इस टाइप का अगर स्ट्रक्चर है और यहाँ पर आप कुछ चेंज कर रहे हो, देखिए ये फॉर एग्जांपल, और इसका जो क्लोजिंग है वो सबसे पहले तो आपको ढूंढना पड़ेगा, फिर वो ढूंढने में भी तकलीफ हो जाएगी और फिर दोनों जगह पे इसको रिनेम करना पड़ेगा। लेकिन इससे अभी ये जो एक्सटेंशन है इसकी मदद से होगा ये कि आप यहाँ पर रिनेम करोगे तो उसका जो क्लोजिंग टैग जो है वो कहीं पे भी हो सकता है। आपकी फाइल अगर ये स्ट्रक्चर थोड़ा अगर बड़ा है तो वो कहाँ पर भी हो सकता है, तो वो ऑटोमेटिक रिनेम हो जाएगा। ओके, तो ये काम है इस एक्सटेंशन का। अभी हमारा नेक्स्ट है वो है Bracket पेयर colorizer और इसके आप डाउनलोड्स देख सकते हो, ये डाउनलोड्स भी सही है और इसकी जो रेटिंग है वो भी बहुत सही है। और ये बेसिकली क्या करता है उसको समझने के लिए हमें जाना होगा किसी भी एक फ़ाइल के अंदर। तो मैं जाऊंगा कहाँ पर, एक कंट्रोलर के अंदर चलते हैं। देखिए ये यहाँ पर है एच टी टी पी कंट्रोलर्स, और कोई भी कंट्रोलर के अंदर अगर हम चलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये क्या करता है, जो भी ब्रैकेट्स होते हैं, देखिए फॉर एग्जांपल यहाँ पर रिटर्न मैंने लिखा हुआ है और रिटर्न के आगे जो करली ब्रैकेट आपको दिख रहा है, इसका जो क्लोजिंग ब्रैकेट है उसको सेम कलर में लाता है ये। देखिए ये यहाँ पर पिंक कलर में है और इसका जो क्लोजिंग ब्रैकेट है वो भी पिंक कलर में है। और ये अगर देखोगे तो ये देखिए ये ब्लू टाइप का है तो इसका क्लोजिंग भी उसी टाइप का है, और ये है येलो और इसका क्लोजिंग भी उसी टाइप का है। इससे होता ये है कि अगर आपको स्ट्रक्चर के अंदर कुछ देखना है कि कहाँ पर आपका कौन सा ब्लॉक एंड हो रहा है, तो अगर ये अलग-अलग कलर्स में है तो आप इससे क्या होता है कि ईजी हो जाता है आपको समझने में। ओके, अगर समझ लीजिए कि ये अगर एक्सटेंशन नहीं होता था तो जो सारे ब्रैकेट्स थे वो एक ही कलर के होते थे और फिर इसको समझने में थोड़ा सा जो है वो प्रॉब्लम होता था। ओके, तो ये जो एक्सटेंशन है इसमें हमें ये जो ब्रैकेट्स है उसको कलर करने का काम करता है। अभी जो हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है Colorize. अभी ये जो Colorize है ये क्या करता है बेसिकली, इसको समझने के लिए जाना होगा हमें सी एस एस फाइल के अंदर। और यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी अगर कलर आप यहाँ पर लिखते हो तो इसका जो बैकग्राउंड है ये ऑटोमेटिक उस कलर का हो जाता है। इससे क्या होता है कि विजुअली हमें तुरंत समझ में आता है कि ये कलर कौन सा है। ओके, तो ये एक बहुत ही सिंपल और यूजफुल एक्सटेंशन है। अभी जो हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है DotENV. अभी ये बहुत ही सिंपल सा एक्सटेंशन है। ये सिंपली क्या करता है, अगर आपके प्रोजेक्ट के अंदर DotENV file है तो ये इसको थोड़ा सा हाईलाइट करता है, इसका जो सिंटैक्स है उसको हाईलाइट करता है। ओके, अभी ये जो मेरी थीम है ये थोड़ी सी अलग थीम है, इसकी वजह से उतना यहाँ पे जो सिंटैक्स है वो दिख नहीं रहा है। लेकिन नॉर्मली अगर इसका पेज अगर देखोगे तो देखिए कुछ इस तरह से ये जो सिंटैक्स है वो हमें दिखेगा। देखिए यहाँ पर पूरा दिया हुआ है। अगर ये एक्सटेंशन नहीं होता तो, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो सारे यहाँ पर कैरेक्टर्स है वो एक ही कलर में दिखेंगे, पूरे वाइट में दिखेंगे। ओके, तो ये एक छोटा सा सिंटैक्स हाईलाइट का एक्सटेंशन है। अभी जो हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है ये बहुत ही पावरफुल है। देखिए Ftp-simple इसका नाम है और ये बेसिकली क्या करता है कि अगर आपके पास कोई भी प्रोडक्शन लेवल का एप्लीकेशन है और आप उसके साथ उसका जो कोड है, आप जो भी चेंजेस आपको करने हैं वो अगर आप एफटीपी के थ्रू कर रहे हो, एफटीपी या फिर जो एसएफटीपी है उसके थ्रू अगर कर रहे हो आपके सर्वर पे, तो यहाँ पे नॉर्मल क्या होता है कि हम कोड में कुछ चेंजेस करते हैं और फिर हमें कोई एफटीपी क्लाइंट यूज़ करना होता है, जैसे कि फाइलजिला हो गया या फिर साइबर डक हो गया। लेकिन इससे क्या होगा कि आपको डायरेक्ट मतलब VScode के अंदर से ही आप इसको क्या है आपके सर्वर के ऊपर कोड पुश कर सकते हो या फिर वहाँ से जो भी है वो एफटीपी के थ्रू उसको फेच कर सकते हो। तो अगर एफटीपी के साथ आप काम कर रहे हो तो ये एक बहुत ही हैंडी एक्सटेंशन आपके लिए हो सकता है। अभी हमारा जो नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है गिटलेंस और ये बहुत ही एडवांस लेवल का एक्सटेंशन है। इसमें बहुत सारे फीचर्स है।
हालांकि मैंने भी अभी तक इसके जो सारे फीचर्स हैं वो अभी तक एक्सप्लोर नहीं किए हैं। इसका मैं एक फीचर यूज़ करता हूँ और वो उसको समझने के लिए चलते हैं अपने कोड एडिटर में और कोई भी फाइल ओपन करते हैं, for example web dot J S open करते हैं। देखिए यहाँ पर अगर किसी भी लाइन पर अगर मैं यहाँ पर देखिए फोकस करता हूँ तो राइट साइड में मुझे यहाँ पर हिंट मिलेगी। देखिए यहाँ पर ऑथर का नाम मिलेगा और टाइम मिलेगा कभी ये चेंज किया था। तो इसको बेसिकली बोलते हैं कि करंट लाइन ब्लेम, मतलब जिसने भी ये लाइन चेंज की थी उसका ये पूरा डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा, आ, किस ऑथर ने चेंज की थी, कभी की थी, और जो कमिट मैसेज था वो यहाँ पर हमें दिखेगा। और इसके ऊपर अगर हवर करते हो तो इस लाइन के बारे में पूरा डिटेल्स हमें मिलेगा कि पहले क्या था, फिर हमने क्या चेंजेस किए, कभी चेंजेस किए, और यहाँ पर जो कमिट है उसका हैश भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। मतलब पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन हर एक लाइन के बारे में आपको इस एक्सटेंशन की वजह से मिल जाएगी। तो ये एक्सटेंशन मैं बहुत ही हेवीली यूज़ करता हूँ अपने डेवलपमेंट के अंदर। ओके, अभी हमारा जो नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है लाइव सर्वर, और ये आप में से बहुत सारे लोगों को पता ही होगा और आप इसको यूज़ भी कर रहे होंगे, लेकिन जो लोग नहीं कर रहे उनके लिए मैं एक बार बता देता हूँ कि ये जो एक्सटेंशन है इसकी मदद से आप कोई भी आपकी स्टैटिक फाइल हो एच टी एम एल, तो उस फाइल को अगर आपको देखना है तो ब्राउज़र में जाके उसको ओपन करना होता है। लेकिन इससे क्या होगा कि इससे आप लाइव सर्वर में इसको ओपन कर सकते हो। मतलब ये एक्सटेंशन क्या करता है, हमारे लिए एक सर्वर लोकल होस्ट के ऊपर एक सर्वर क्रिएट करता है एक स्पेसिफिक पोर्ट के ऊपर, और वहाँ पर जो हमारी इंडेक्स फाइल है उसको होस्ट करता है। तो इसको समझने के लिए चलते हैं अपने कोड में, और यहाँ पर क्या करूँगा, एक नई फाइल क्रिएट करता हूँ, इंडेक्स डॉट एच टी एम एल इसको नाम देते हैं, और यहाँ पर बॉयलर प्लेट कोड जनरेट करते हैं, और एच वन मैं दूँगा hello from H T M L. Save करेंगे, और अगर अभी इसको हमें लाइव सर्वर के अंदर देखना है तो सिंपली इसको राइट क्लिक करना है और ओपन विथ लाइव सर्वर आप कर सकते हो। क्लिक करने के बाद ये ब्राउज़र के अंदर ओपन हो जाएगा, और यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये ब्राउज़र के अंदर हमारा ओपन हो चुका है। ओके, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये देखिए ये लोकल होस्ट के ऊपर ओपन हुआ है 5500 पोर्ट पे। ओके, तो ये है लाइव सर्वर एक्सटेंशन। और इसका एक सबसे ख़ास फीचर ये है कि अगर यहाँ पर कुछ भी मैं चेंज करता हूँ सी एस एस, और अगर मैं फ़ाइल को अभी सेव करूँगा तो मुझे ब्राउज़र में जाके इसको रिफ़्रेश करने की ज़रूरत नहीं है। ये ऑटोमेटिक जितने भी चेंजेस हो रहे हैं उसको ये वॉच करता है, और कुछ चेंजेस है तो ब्राउज़र ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो जाता है। देखिए सेव करूँगा और ब्राउज़र में चलते हैं तो आप देख सकते हो हेलो फ्रॉम सी एस एस। मुझे मैनुअली यहाँ पे रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अभी हमारा जो नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है लाइव शेयर, और रिसेंटली इसके बारे में मुझे पता चला है। तो इसमें ये होता है कि आपका जो कोड है आप किसी के साथ में भी शेयर कर सकते हो और फिर सामने वाला जो इंसान होता है वो रियल टाइम में आपके कोड के अंदर जो है वो कोलैबोरेशन जो है वो कर सकता है और जो भी चेंजेस है या फिर डिबग करना है वो साथ में आप कर सकते हो रियल टाइम में। तो इसका एक आपको एग्जांपल देता हूँ। समझ लीजिए कि ये मेरा प्रोजेक्ट है और इसके अंदर कुछ बग है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा है और अ, मेरा समझ लीजिए कोई कलीग है, तो मैं चाहता हूँ कि उसके साथ ये शेयर करूँ और फिर दोनों मिलके जो है वो चेक करें इसको। तो मैं क्या करूँगा, इसको लाइव शेयर यहाँ पर नीचे अ-, अगर आप देखोगे तो बटन दिखेगा और इसके ऊपर अगर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आपको साइन इन करना पड़ता है गिटहब के थ्रू या फिर माइक्रोसॉफ्ट का जो अकाउंट होता है उसके थ्रू। तो जल्दी से मैं यहाँ पर इसको साइन इन कर देता हूँ और देखिए अलाउ करते हैं, ये ब्राउज़र में जाके इसको साइन इन करेगा, मुझे ऑथराइज़ करना होगा और ये सक्सेस हो गया। चलो फिर से यहाँ पर ओपन करते हैं और ओपन करते हैं इसको। देखिए तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरी जो इनविटेशन लिंक है यहाँ पर मेरे क्लिपबोर्ड पे, अ, पेस्ट हो चुकी है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जाके इसको पेस्ट करके देखता हूँ क्या है। तो आप देख सकते हो ये सिंपल लिंक है, ये आपको भेजनी है जिसके साथ भी आपको कोड शेयर करना है और फिर वो जब भी इस लिंक पे जाएगा तो ये जो आपका पूरा प्रोजेक्ट है वो उसके VScode के अंदर ओपन हो जाएगा और फिर वहाँ से रियल टाइम में जो है वो चेंजेस सामने वाला कर सकता है। ओके, और यहाँ पर नीचे देखिए ये लाइव सर्वर पूछ रहा है कि आपको, अ, पोर्ट फाइव फाइव पे शेयर करना है इसको, तो अलाउ इसको कर देना है। और जब भी आपको इसको कैंसिल करना है तो यहाँ पर आप क्लिक करके फिर आपका जो है वो आप देखिए स्टॉप शेयरिंग सर्वर कर सकते हो जब भी आपका काम ख़त्म हो जाए। ठीक है, तो इस तरह से ये एक्सटेंशन काम करता है। अभी हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है सिंपल रिएक्ट स्निपेट्स, और ये बहुत हैंडी है क्योंकि इसी अंदर क्या होता है कि आपका जो रिएक्ट कोड के अंदर जो भी बॉयलर प्लेट कोड होता है उसको लिखने में आपका बहुत ही टाइम चला जाता है। तो इससे इसमें दिया ये है कि इसमें कुछ शॉर्टकट्स हमें मिलते हैं। अगर कोई भी कंपोनेंट हमें जल्दी से क्रिएट करना है, उसका जो बॉयलर प्लेट कोड है तो उसके लिए शॉर्टकट आता है। यहाँ पर अगर देख, देखोगे लिस्ट तो सारी देखिए पूरी लिस्ट है। आपको क्लास बेस कंपोनेंट क्रिएट करना है या फिर स्टेटलेस कंपोनेंट क्रिएट करना है तो सिंपली इस तरह से कर सकते हो। देखिए फॉर एग्जांपल एस एफ सी अगर आप करोगे तो स्टेटलेस, अ, जो फंक्शन कंपोनेंट है वो क्रिएट हो जाएगा। एक बार चेक करते हैं इसको, तो क्या करूँगा मैं यहाँ पर एक फाइल बनाता हूँ ऐप डॉट जे एस। समझ लीजिए कि ये जो है ये हमारा, अ, रिएक्ट कंपोनेंट है और यहाँ पर करेंगे एस एफ सी और करेंगे टैब प्रेस। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमें जो हमारा कंपोनेंट है वो क्रिएट हो चुका है। तो इसको मैं अगर ऐप नाम देता हूँ तो देखिए ये कंपोनेंट रेडी हो गया। फिर यहाँ से आप कुछ भी इसको एच वन फॉर एग्जांपल अगर आपको रिटर्न करना है तो आप ये कर सकते हो। तो ये बहुत ही हैंडी टूल है रिएक्ट डेवलपर के लिए। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि और भी बहुत सारे इसके अंदर शॉर्टकट्स हैं। देखिए पूरी लिस्ट यहाँ पर दी हुई है, देखिए। ओके, अभी हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है एस वी जी प्रीव्यू। अभी इससे होता यह है, बहुत ही सिंपल है ये। इसको समझने के लिए चलते हैं अपने कोड एडिटर के अंदर और यहाँ पर इमेजेस के अंदर अपने पास एक सर्कल डॉट एस वी जी है। इसको अगर मैं इस तरह से ओपन करता हूँ तो देखिए लेफ्ट साइड में आपकी जो एस वी जी इमेज है उसका कोड दिखेगा और राइट साइड में उसका प्रीव्यू हमें दिखेगा। अगर ये एक्सटेंशन नहीं है तो राइट साइड में जो है वो प्रीव्यू हमें नहीं दिखेगा। तो आप देख सकते हो कि कितना टाइम यहाँ पर हमारा बचता है, क्योंकि अगर यहाँ पर प्रीव्यू अगर नहीं दिखता था तो हमें इस इमेज को पहले तो ब्राउज़र के अंदर ओपन करना पड़ता था या फिर कहाँ पे भी एक्सप्लोरर के अंदर। लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि सीधा अपने VScode के अंदर ही इसका जो प्रीव्यू है वो हमें दिख रहा है। अभी जो हमारा नेक्स्ट है वो है टू डू हाईलाइट, और इसके बारे में बहुत सारे लोग हमेशा पूछते रहते हैं कि ये जो आप कर रहे हो, देखिए आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर अगर चलते हैं हमारे पास फाइल है, देखिए ये plan dot T X T, और इसके अंदर अगर आप देखोगे तो आप देख सकते हो ये जो ग्रीन, और अगर इसको मैं निकाल देता हूँ तो ये पिंक हो जाएगा। ये जो हो रहा है ये हो रहा है अपने इस एक्सटेंशन की वजह से। कौन सा? टू डू हाईलाइट. देखिए ये एक्सटेंशन है और फिर इसको हमें सेटअप करना होता है कि आपको किस टाइप का पैटर्न अगर हो तो ये कलर्स आने चाहिए और कौन से कलर्स आने चाहिए वो भी इसके अंदर सेटिंग होती है। तो समझ लीजिए कि इसका अगर कलर हमें चेंज करना है तो आप इसके सेटिंग में जा सकते हो। तो सिंपली यहाँ पर प्रेफरेंस और सेटिंग के अंदर चलते हैं और यहाँ पर सर्च करेंगे टू डू हाईलाइट. देखिए ये है टू डू हाईलाइट, और यहाँ पर जेसन फाइल ओपन करेंगे। देखिए सेटिंग की, इसमें सर्च करते हैं टू डू हाईलाइट, देखिए ये है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसके जो कलर्स है यहाँ पर मैंने सेट किए कि बैकग्राउंड कलर कौन सा होना चाहिए, टेक्स्ट कलर कौन सा होना चाहिए और कौन सा पैटर्न हमें यूज़ करना है। तो ये सारी सेटिंग आप यहाँ पर कर सकते हो, जो भी कलर्स आपको चाहिए वो आप यहाँ पर दे सकते हो। ओके, अभी जो हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो है रेस्ट क्लाइंट, और ये बहुत इंटरेस्टिंग एक्सटेंशन है। अभी इससे होता ये है कि आप कभी भी रेस्ट एपीआईज के साथ में काम कर रहे हो और आपको कोई भी H T T P request send करनी है तो आपको नॉर्मली क्या करना होता है, कोई भी आपको जो रेस्ट क्लाइंट है वो यूज़ करना पड़ता है, जैसे कि पोस्टमैन हो गया या फिर इंसोमनिया हो गया। लेकिन यहाँ पर इस एक्सटेंशन की मदद से आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली आपके VScode के अंदर से जो है वो आपके एपीआईज आप टेस्ट कर सकते हो। तो जल्दी से आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। तो अपने कोड के अंदर चलते हैं और आपको क्या करना होता है, एक फ़ाइल क्रिएट करनी है। इसको आप कुछ भी नाम दे सकते हो। मैं यहाँ पर A P I dot H T T P, देखिए डॉट एच टी पी यहाँ पर एक्सटेंशन मैं इसको दूंगा और इसके अंदर अभी टेस्टिंग के लिए जल्दी से मैं यहाँ पर जो जेसन प्लेस होल्डर है वो वेबसाइट हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, जेसन प्लेस होल्डर। और देखिए कोई भी एक एंड पॉइंट यहाँ से मैं ले लेता हूँ। तो ये देखिए ये यू आर एल यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ टू डूज तक, और फिर यहाँ पर आपको जाना है और सबसे पहले तो कैपिटल में आपको जो मेथड है वो लिखनी है। तो गेट मेथड मैं यहाँ पे कॉल करना चाहता हूँ और फिर यूआरएल आपको पेस्ट करना है। और इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली इसको सिलेक्ट करना है जो भी रिक्वेस्ट आपको भेजनी है, और आपको प्रेस करना है कमांड अल्ट और आर, या फिर आप अगर विंडोज़ के ऊपर हो तो कंट्रोल अल्ट आर. और जैसे ये करोगे तो राइट साइड में हमें जो रिस्पॉन्स है वो मिल जाएगा, पूरे हेडर्स यहाँ पर हमें दिखेंगे। और ये यहाँ पर आप देख सकते हो ये एरे ऑफ ऑब्जेक्ट्स, जो सारा रिस्पॉन्स है, जो सारे टू डूज है हमारे यहाँ पर हमें मिल चुके हैं। ओके, और फिर यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आते हैं। देखिए अगर इसको सेव करना है आपको रिस्पॉन्स को तो वो भी कर सकते हो, या फिर सिंपली अगर आपको इसको कॉपी करना है तो यहाँ पर आप कॉपी करके फिर कोई भी फाइल के अंदर आपको अगर उसको स्टोर करना है तो आप इस तरह से पेस्ट करके आप देख सकते हो कि पूरा डेटा, देखिए पूरा जो डेटा है वो यहाँ पर आ चुका है। ओके, और यहाँ पर आप सिर्फ गेट रिक्वेस्ट ही नहीं और बाकी की जो पोस्ट रिक्वेस्ट है वो बाकी सारी रिक्वेस्ट भी कर सकते हो। तो एक ही फाइल के अंदर अगर आपको मल्टीपल रिक्वेस्ट सेंड करनी है तो आप इसको तीन हैश देके इसको सेपरेट कर सकते हो और फिर जो भी नेक्स्ट वाले रिक्वेस्ट है यहाँ पर आप देख सकते हो। और अगर आपको कोई दूसरी टाइप की रिक्वेस्ट करनी है जैसे पोस्ट रिक्वेस्ट वगैरह, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो देखिए कुछ इस टाइप का सिंटैक्स होता है। आपको सबसे पहले पोस्ट यहाँ पर लिखना है, फिर कंटेंट टाइप आपको आपको देना है और फिर जो भी बॉडी आपको पास करनी है, कौन सा डेटा भेजना है वो आपको इस तरह से करना है। और फिर इसको रन करने के लिए वही है कंट्रोल आल्ट आर या फिर कमांड आल्ट आर। ओके, अभी जो हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो एक है थीम। देखिए मेरे बहुत सारे वीडियोस के अंदर मैंने ये थीम यूज़ की है, तो बहुत सारे लोगों ने वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछा कि कौन सी थीम आप यूज़ कर रहे हो। तो ये देखिए कुछ वीडियोस के अंदर मैंने मोनोकाई प्रो नाम की थीम यूज़ की है और ये कुछ इस तरह की दिखती है। देखिए यहाँ पर अगर आप नीचे देखोगे तो कुछ येलो टाइप के इसके अंदर ज़्यादा जो एक्सेंट कलर है वो होता है और आप देख सकते हो कुछ ये इस तरह के दिखते हैं। इसके जो फाइल आइकॉन से कुछ इस तरह के आपको दिखेंगे और ये बहुत ही बढ़िया थीम दिखती है javascript डेवलपमेंट के लिए, तो मतलब बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये दिखती है। अभी जो हमारा नेक्स्ट एक्सटेंशन है वो भी एक थीम है और वो है पेल नाइट थीम, और ये भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थीम है। देखिए ये कुछ इस तरह से दिखती है, बहुत ही क्लीन ये दिखती है। और अगर आपको इस टाइप का कुछ कलर पसंद है तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। और फाइनली जिसके बारे में बहुत सारे कमेंट्स आए कि ये कौन सी थीम है जो मैं करंटली यूज़ कर रहा हूँ, और ये थीम है स्नैजी ऑपरेटर। देखिए ये थीम कुछ इस तरह से दिखती है जो कि अभी मेरी करंट थीम है। और एक, एक बार आपको दिखाता हूँ, देखिए एच टी एम एल कुछ इसमें इस तरह का दिखेगा, थोड़ा बड़ा करते हैं, ये देखिए बहुत ही बढ़िया थीम है, मुझे बहुत ही पसंद, और स्पेशली इसका जो फॉन्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और देखिए अगर दूसरी फाइल ओपन करते कोई javascript की, तो देखिए ये कुछ इस तरह की दिखेगी, देखिए, और जो कमेंट है ये थोड़ा सा कुछ इस टाइप का है। तो बेसिकली ये जो थीम है, देखिए सिर्फ ये थीम इंस्टॉल करके ये होता नहीं है, इसके साथ में आपको एक फ़ॉन्ट भी इंस्टॉल करना होता है, तभी ये पूरा जो यहाँ पर है मेरे इसके अंदर इस टाइप का आपको दिखेगा, और वो फ़ॉन्ट है ऑपरेटर मोनो। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो ये थीम इंस्टॉल करनी है और उसके बाद आपको एक फ़ॉन्ट ऐड करना है। तो अगर चलते हैं सेटिंग के अंदर, देखिए सेटिंग, और यहाँ पर करते हैं फ़ॉन्ट। देखिए फ़ॉन्ट फैमिली अगर आप देखोगे एडिटर फ़ॉन्ट फैमिली, तो ऑपरेटर मोनो ये फ़ॉन्ट आपको सेट करना है। और ये अगर आपके पास नहीं है तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हो, और फिर जब भी ये करोगे और ये थीम सेट करोगे, फिर आपकी जो थीम है कुछ इस तरह की दिखेगी। देखिए जो मेरी दिख रही है ये देखिए। और सी एस एस अगर इसके अंदर देखेंगे तो सी एस एस कुछ इस तरह का दिखता है, देखिए। तो ये थे वो 15 VScode extensions जो मैं डेली डेवलपमेंट में यूज़ करता हूँ। और अभी फाइनली एक बोनस एक्सटेंशन मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, और ये थोड़ा सा इसके लिए थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस चाहिए होगी। अगर आपने कभी विम एडिटर यूज़ किया है तो ये आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा। देखिए अगर एक्सटेंशन में चलते हैं और यहाँ पर टाइप करेंगे विम, और देखिए ये ओपन हो जाएगा, और इसको मैं अभी करूँगा एनेबल। तो ये बेसिकली क्या है, ये विम एमुलेशन है हमारे VScode के लिए। तो इसमें होता ये है कि आपको एरो कीज़ वगैरह यूज़ नहीं करनी होती है। आपको इसमें क्या करना होता है, देखिए कोई भी एक फ़ाइल आपको मैं ओपन करके दिखाता हूँ। तो इसमें फॉर एग्जांपल चलते हैं सर्वर फाइल के अंदर, और इसके अंदर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है कि आपको एरो कीज़ ऊपर नीचे जाने के लिए आपको यूज़ नहीं करनी है। तो सिंपली आप यहाँ पर आपको जो कीज़ यूज़ करनी होती है नेविगेशन के लिए वो होती है एच जे के एल, और ऊपर जाना है तो के आप दबा सकते हो, नीचे आना है तो जे आपको दबाना है, राइट में जाना है तो आपको एल दबाना है, और लेफ़्ट में जाना है तो आपको एच दबाना है। तो ये आपको पहले बार लगेगा कि बहुत ही स्लो है, लेकिन जब भी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी इससे, इससे होता यह है कि आपको जो आपके फिंगर से या फिर हैंड है उसको आपके कीबोर्ड से ज़्यादा मूव करना नहीं होता है। इसकी वजह से ये काम जो है वो बहुत ही फास्ट हो जाता है। एक बार आपकी प्रैक्टिस हो जाए तो ये बहुत ही फास्ट आपका जो कोडिंग स्पीड है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। और आपको अगर विम की प्रैक्टिस करनी है तो सिंपली आपको जाना है टर्मिनल में और मेक श्योर कि विम आपके सिस्टम के अंदर इंस्टॉल है और आपको यहाँ पे टाइप करना है विम ट्यूटर और एंटर करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसका जो प्लेग्राउंड है ये ओपन हो जाएगा और ये जो सारी इंस्ट्रक्शंस है वो आपको फॉलो करनी है। इसके अंदर सारी कमांड्स आपको बताई जाएगी, क्या करना है, कैसे करना है, इसको पूरा आपको फॉलो करना है और इसके अंदर आपको प्रैक्टिस करनी है। और एक बार ये हो जाएगा तो आप फिर क्या कर सकते हो, ये जो एक्सटेंशन है ये VScode के अंदर इंस्टॉल करके फिर आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा और अगर ये आपको पसंद आता है तो इसको लाइक करना मत भूलिए और आपके दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। और इसी के साथ में अगर आप चाहो तो चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हो, नीचे जो ज्वाइन बटन दिख रहा है उसको क्लिक करके। और मुझे Instagram और Facebook पे भी फॉलो करना, क्योंकि वहाँ पे भी मैं डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ अपलोड करते रहता हूँ। तो मैं आपसे मिलूंगा एक नए वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी कोडिंग।